हेलो फ्रेंड्स, मैं अशोक कुमार अपने चैनल NATURAL SCIENCE CORNER में एक बार फिर आपका स्वागत करता हूं और इस बार बायोलॉजी पर दूसरा लेक्चर लेकर हाजिर हुआ हूं, जिसमें बात करने वाले हैं लाइफ प्रोसेस के एक बेहतरीन चैप्टर की, जिसका नाम है न्यूट्रिशन। जहां दोस्तों, इसमें बात करेंगे कि न्यूट्रिशन क्या है, न्यूट्रिशन की ज़रूरत क्यों है, न्यूट्रिएंट्स क्या होते हैं और वो तरीके कौन-कौन से हैं जिसके माध्यम से कोई भी जीव खुद को नरिश करता है ताकि वो धरती पे सस्टेन कर सके या फिर उसके बॉडी के अंदर कोई भी चोट-पोट या किसी भी तरह की कोई एक्टिविटीज़ होती है तो उसको मेंटेन कर सके। तो सबसे पहले जान लेते हैं कि आखिर न्यूट्रिशन क्या है। बड़ा ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है, आपको बहुत मजा आने वाला है। अगर आपने इसका इंट्रोडक्शन लेक्चर नहीं देखा है तो आप डिस्क्रिप्शन में जाकर वहां लिंक दिया हुआ है, उस पर क्लिक कर इसका इंट्रोडक्शन लेक्चर देख सकते हैं। तो आइए बात करें। एक खास बात और कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और हमारा वीडियो अगर आपको पसंद आता है तो लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। आइए देख लेते हैं न्यूट्रिशन आखिर है क्या। न्यूट्रिशन को बड़ा ही सिंपल लैंग्वेज में आप डिफाइन कर सकते हैं कि the process by which an organism takes food and utilizes it for survival and maintenance of their life is known as nutrition. यानी वो प्रक्रिया जिस प्रक्रिया के माध्यम से कोई भी जीव भोजन प्राप्त करता है। क्यों प्राप्त करता है भोजन? ताकि वो सर्वाइव कर सके, जीवित रह सके, साथ ही साथ वो क्या कर सके, मेंटेनेंस कर सके, यानी जो शरीर के अंदर टूट-फूट हो रही है या फिर बाकी दूसरी क्रियाएं हो रही हैं उसको मेंटेन कर सके, तो उसी प्रोसेस को क्या कहा जाता है, न्यूट्रिशन कहा जाता है। आई होप समझ में आ रहा होगा। फिर भी मैं एक बार बता देता हूं सिंपल भाषा में, आपको समझ में आसानी से आ जाएगा कि न्यूट्रिशन क्या है। एक ऐसी प्रक्रिया है जिस प्रक्रिया के अंदर कोई भी जीव भोजन प्राप्त करता है ताकि वो जीवित रह सके, साथ ही साथ अपने लाइफ को मेंटेन कर सके। हम सभी जानते हैं कि हमारे जीवन में हम विभिन्न तरह की एक्टिविटीज करते हैं, चाहे वो खाना पचाने से लेकर, सांस लेने से लेकर, दौड़ने भागने, या फिर हमारा क्या है शरीर के अंदर बहुत सारे और भी काम होते हैं, जैसे रिप्रोडक्शन का काम होता है, ट्रांसपोर्टेशन का काम होता है, सर्कुलेशन का काम होता है, बहुत तरह के फंक्शन होते हैं हमारे शरीर के अंदर। और उन तमाम फंक्शंस को परफॉर्म करने के लिए किसी भी ऑर्गेनिज्म को न्यूट्रिशन की ज़रूरत होती है और वो न्यूट्रिशन नहीं करेगा तो ये सारे प्रोसेसेस या ये एक्टिविटीज़ वो नहीं कर पाएगा।
अब सवाल ये उठता है कि नीड क्यों है? नीड इसीलिए है ताकि वो इस प्रोसेस को परफॉर्म कर सके। अगर उसके पास एनर्जी नहीं रहेगी, न्यूट्रिशन का मतलब क्या है कि हम वो भोजन लेते हैं, उस भोजन के अंदर कुछ एनर्जी है, वो एनर्जी हमारे शरीर के अंदर जाती है और उसी एनर्जी से हमारा शरीर अलग-अलग तरह की एक्टिविटीज़ को परफॉर्म करता है। जैसे मैं पढ़ा रहा हूँ, आप पढ़ रहे हैं, कोई दौड़ रहा है, कोई खेल रहा है, किसी के शरीर में कुछ खाया है तो वो पाचन हो रहा है, वो पाचन होने के बाद जो अवशिष्ट पदार्थ बचता है, जो वेस्ट प्रोडक्ट बचता है शरीर के अंदर, वो शरीर से बाहर जा रहा है। साथ ही साथ रिप्रोडक्शन हो रहा है, सांस लेने की प्रक्रिया हो रही है, ब्रीदिंग हो रही है, चाहे वो केमिकल हो या फिर मैकेनिकल हो, वो तमाम प्रोसेसेस जो शरीर कर रहा है उसको करने के लिए कहीं ना कहीं आपको एनर्जी की ज़रूरत होती है। और वो एनर्जी हमें कहाँ से मिलती है? तो वो एनर्जी मिलती है न्यूट्रिशन से। और न्यूट्रिशन को वो एक चीज़ कहाँ से मिलेगी वो भी हम डिस्कस करेंगे। तो न्यूट्रिशन की ज़रूरत क्यों पड़ी? ताकि लाइफ के जो जितने भी एक्टिविटीज़ हैं, जितने भी प्रोसेसेस हैं, वो परफॉर्म किए जा सकें। तो इसलिए वहाँ हमें ज़रूरत होती है न्यूट्रिशन की। अब सवाल उठता है कि ये न्यूट्रिशन जो है जीव को कहाँ से मिलता है? तो बड़ा ही सिंपल सा जवाब है इसका कि न्यूट्रिशन हमें कहाँ से मिलता है? न्यूट्रिएंट से, यानी भोजन के अंदर मौजूद वो मटेरियल जो मटेरियल हमें क्या दे रहा है, एनर्जी प्रोवाइड कर रहा है, एनर्जी सप्लाई कर रहा है, वही मटेरियल हमारा क्या कहलाता है? न्यूट्रिएंट्स कहलाता है। क्लियर है? यानी वो भोजन के अंदर मौजूद मटेरियल, जो मटेरियल हमारे शरीर को एनर्जी प्रोवाइड करता है ताकि शरीर हमारा विभिन्न तरह की एक्टिविटीज को परफॉर्म कर सके, उसी मटेरियल को हम लोग क्या बोलते हैं? न्यूट्रिएंट्स बोलते हैं। न्यूट्रिएंट्स को आप दो कैटेगरी में क्लासिफाई कर सकते हैं उसके यूज के आधार पर। यूज मतलब या तो कम मात्रा में किसी चीज की जरूरत होती है शरीर को, या फिर ज्यादा मात्रा में जरूरत होती है। तो क्वांटिटी के आधार पर आप न्यूट्रिएंट्स को दो भागों में क्लासिफाई कर सकते हैं, एक को मैक्रोन्यूट्रिएंट्स और दूसरे को माइक्रोन्यूट्रिएंट्स कहेंगे। मैक्रोन्यूट्रिएंट्स क्या है? कहता है वो मेन न्यूट्रिएंट्स है जिसकी जरूरत हमारे शरीर को ज्यादा मात्रा में होती है, उसको मैक्रोन्यूट्रिएंट्स के नाम से जाना जाता है, जिसमें कौन-कौन से शामिल हैं? कार्बोहाइड्रेट्स, फैट्स, प्रोटीन्स। ये ऐसे न्यूट्रिएंट्स हैं जिनकी जरूरत शरीर को ज्यादा पड़ती है, इसलिए इन्हें मैक्रोन्यूट्रिएंट्स कहा गया है। अब बात करते हैं माइक्रोन्यूट्रिएंट्स की। तो माइक्रोन्यूट्रिएंट्स वैसे न्यूट्रिएंट्स को कहते हैं जिसकी शरीर को कम मात्रा में जरूरत होती है और इसके माध्यम से शरीर सामान्य तरह से विकास करता है तो ऐसे न्यूट्रिएंट्स को हम माइक्रो न्यूट्रिएंट्स की श्रेणी में रख सकते हैं, जिसके अंदर आप देखते हैं विटामिन्स एंड मिनरल्स आते हैं, जिसकी ज़रूरत बहुत ज़्यादा नहीं होती है शरीर को, लेकिन इसकी ज़रूरत होती है ताकि शरीर का नॉर्मल ग्रोथ और डेवलपमेंट हो सके, राइट। तो ध्यान रखना है कि माइक्रो, जो मैक्रो न्यूट्रिएंट्स है उसके अंदर कार्बोहाइड्रेट जो क्या है मेन एनर्जी गिविंग फूड है, जो हमें रोटी है, चावल है, पोटैटो है, इनसे मिलता है। फैट्स है जो घी है, ऑयल है, उससे मिलता है। प्रोटीन है जो दाल से आपको मिलता है, या फिर आप जैसे नट्स खाते हैं, जैसे मूंगफली है, बादाम है, ये सब चीज़ें खाती हैं, या फिर दूध है, वहाँ से आपको प्रोटीन मिलता है, राइट। माइक्रो न्यूट्रिएंट्स के अंदर जो विटामिन्स है और मिनरल्स है वो आप साग सब्जी खाते हैं उनसे मिलता है, या फिर मसाले खाते हैं उनसे आपको मिनरल्स मिलता है। तो ये तमाम न्यूट्रिएंट्स हैं जिनकी कम या ज़्यादा मात्रा में शरीर को ज़रूरत होती है। तो आइए देख लेते हैं न्यूट्रिशन के कितने टाइप हैं, या वो कौन सा mode of nutrition है जिसके माध्यम से कोई भी ऑर्गेनिज्म अपने आप को नरिश करता है। जहाँ टाइप्स ऑफ न्यूट्रिशन की बात करें तो दो तरह के न्यूट्रिशन होते हैं, एक को बोलते हैं ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन और दूसरे को बोलते हैं हेट्रोट्रॉफिक न्यूट्रिशन। अब सवाल ये उठता है कि ऑटोट्रॉफिक और हेट्रोट्रॉफिक में क्या डिफरेंस है, आखिर ये न्यूट्रिशन क्या है। दरअसल ये दो ग्रीक वर्ड से मिलके बना है। अगर इसको आप ब्रेक करेंगे तो ऑटोट्रॉफिक अगर लिखते हैं हम ऑटोट्रॉफिक, तो इसमें आप देख सकते हैं एक है ऑटो, ये बेसिकली ग्रीक वर्ड है जिसका मतलब है सेल्फ यानी स्वयं, और ट्रॉफी जो है इसका मतलब होता है फीड, या फिर इसी को आप लिख सकते हैं नरिशमेंट, या कहीं कहीं पे इसी को लिखा मिलेगा सिंथेसिस ऑफ फूड। यानी नाम से स्पष्ट हो रहा है ऑटोट्रॉफिक का मतलब हुआ खुद से यानी सेल्फ से क्या हो, नरिशमेंट हो। या अगर न्यूट्रिशन के रेस्पेक्ट में देखें इसका डेफिनेशन तो क्या लिख सकते हैं कि न्यूट्रिशन का वो तरीका जिसमें कोई जीव अपना भोजन खुद बनाता है, उस तरह के न्यूट्रिशन को ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन कहा जाता है। जो लिखा है यहाँ पे, mode of nutrition in which an organism prepares its own food is known as autotrophic nutrition. जो बेसिकली इसके अंदर कौन-कौन से ऑर्गेनिज्म आते हैं, तो जितने भी ग्रीन प्लांट्स हैं वो सारे ग्रीन प्लांट्स क्या करते हैं, अपना भोजन खुद ही बनाते हैं। उसके विषय में भी हम फर्दर डिस्कस करेंगे वीडियो के अंदर कि आखिर ये ग्रीन प्लांट्स कैसे अपना भोजन खुद से बनाते हैं। उसके अलावा जो बीजीए यानी ब्लू ग्रीन एल्गी है, ये ब्लू ग्रीन एल्गी भी अपना भोजन खुद ही बनाता है, तो इसे भी ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन के अंदर रखा गया है। यानी ग्रीन प्लांट, ऑलमोस्ट सारे ग्रीन प्लांट्स और बीजीए जो है वो ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन को परफॉर्म करते हैं। अगर बात करें ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन को परफॉर्म करने वाले जीवों को आखिर क्या कहेंगे, यानी वैसे ऑर्गेनिज्म जो अपना भोजन खुद बना लेते हैं वैसे ऑर्गेनिज्म को हम क्या कहेंगे, ऑटोट्रॉफ्स कहेंगे। तो यहाँ पे लिखा है an organism that can produce its own food using light, water, carbon dioxide और अदर केमिकल्स इज कॉल्ड ऑटोट्रॉफ्स। यानी लाइट, वाटर, कार्बन डाइऑक्साइड या फिर किसी दूसरे केमिकल के माध्यम से अगर कोई ऑर्गेनिज्म अपना भोजन खुद बना लेता है तो वैसे ऑर्गेनिज्म को ऑटोट्रॉफ्स कहा जाता है, राइट। साथ ही ऑटोट्रॉफ्स को प्रोड्यूसर के नाम से भी जाना जाता है। प्रोड्यूसर यानी उत्पादक, यानी जो भोजन का उत्पादन कर रहा हो, ठीक है, वैसे ऑर्गेनिज्म को प्रोड्यूसर के नाम से भी जाना जाता है। यानी आप कह सकते हैं जो ऑटोट्रॉफिक ऑर्गेनिज्म है वो क्या है, दरअसल प्राइमरी प्रोड्यूसर हैं, यानी भोजन के उत्पादक हैं। अब बात कर लेते हैं इसका दूसरा मोड का जो है क्या है, हेट्रोट्रॉफिक। हेट्रोट्रॉफिक में भी दो ग्रीक वर्ड इस्तेमाल किए गए हैं और दोनों ग्रीक वर्ड का ट्रॉफिक आपको पता है और हेट्रो का, यानी हेट्रोट्रॉफ्स जो है, हेट्रोट्रॉफिक में हेट्रो एक ग्रीक वर्ड है जिसका मतलब होता है अदर, और ट्रॉफ का आप जानते ही हैं, ट्रॉफी का क्या है, फीड या नरिशमेंट। यानी वो mode of nutrition, यानी न्यूट्रिशन का वो तरीका जिसमें कोई ऑर्गेनिज्म किसी दूसरे ऑर्गेनिज्म से, चाहे वो प्लांट हो या फिर कोई एनिमल्स हो, उससे अपना भोजन प्राप्त करता है, तो वैसे न्यूट्रिशन को हेट्रोट्रॉफिक न्यूट्रिशन के नाम से जाना जाता है। और जो ऑर्गेनिज्म इस तरह का न्यूट्रिशन परफॉर्म करता है वैसे ऑर्गेनिज्म को हेट्रोट्रॉफ्स के नाम से जाना जाता है, है जिसमें कौन-कौन है, ह्यूमन बीइंग्स हो सकते हैं, कुत्ते, बिल्ली, ये सब क्या है, हेट्रोट्रॉफ्स है। उसके अलावा कहता है कि हेट्रोट्रॉफ्स जो होते हैं उनको कंज्यूमर के नाम से भी जाना जाता है, यानी वो क्या है, एक उपभोक्ता है जो इस प्रोड्यूसर के द्वारा, यानी जो उत्पादक के द्वारा बनाए हुए भोजन का इस्तेमाल करता है, वो कौन कहला, क्या कहलाएगा, वो कंज्यूमर कहलाएगा, राइट। तो ये उत्पादक हुआ और ये उपभोक्ता हुआ। तो याद रखेंगे जो ऑटोट्रॉप्स होते हैं वो प्रोड्यूसर्स कहे जाते हैं और जो हेटेरोट्रॉप्स होते हैं वो कंज्यूमर्स भी कहे जाते हैं, राइट। अब तो आइए डिस्कस कर लेते हैं कि ऑटोट्रॉप्स के अंदर कौन से दो अलग-अलग तरह के ऑर्गेनिज्म हैं जो अलग तरह से न्यूट्रिशन करते हैं। जी हाँ दोस्तों, बात कर लेते हैं सबसे पहले ऑटोट्रॉप्स के अंदर एक कैटेगरी है जो फोटो ऑटोट्रॉप्स की है और दूसरी कैटेगरी है जो कीमो ऑटोट्रॉप्स की है। फोटो ऑटोट्रॉप्स ये भी ग्रीक वर्ड से मिलके बना है। Photo means light, auto self और ट्रॉप मतलब फीड या नरिशमेंट, यानी वैसा ऑर्गेनिज्म जो लाइट एनर्जी और इनऑर्गेनिक कार्बन का इस्तेमाल करके अपने लिए भोजन प्रोड्यूस करता है, वैसे ऑर्गेनिज्म को फोटो ऑटोट्रॉप्स की श्रेणी में रखा गया है। वहीं बात करें अगर कीमो ऑटोट्रॉप्स की, तो कीमो ऑटोट्रॉप्स भी क्या है, ये भी ग्रीक वर्ड से मिलके बना है, जिसमें कीमो मीन्स केमिकल, कीमो को अगर ले तो इसका मतलब क्या हुआ, केमिकल, ये भी ग्रीक वर्ड है। ऑटो आप जानते ही हैं सेल्फ है और ट्रॉप्स फीड है। या कीमो ऑटोट्रॉप्स में वैसे ऑर्गेनिज्म आते हैं जो एनर्जी ऑब्टेन करते हैं किसके द्वारा, बाय द ऑक्सीडेशन ऑफ, यानी ऑक्सीकरण होता है किसका, ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक सब्सटेंसेस, यानी कार्बनिक और अकार्बनिक सब्सटेंसेस का, मॉलिक्यूल्स का ऑक्सीडेशन होता है और उस ऑक्सीडेशन के बाद वो अपने लिए एनर्जी ऑब्टेन करते हैं, तो वैसे ऑर्गेनिज्म को कीमो ऑटोट्रॉप्स के नाम से जाना जाता है। बेसिकली जो केमिकल यूज करते हैं इसके अंदर, वो केमिकल में क्या-क्या हो सकता है, वो हो सकता है हाइड्रोजन सल्फाइड, सल्फर हो सकता है या फिर फेरस आयरन हो सकता है। इसके अंदर देख सकते हैं एग्जाम्पल के तौर पे सल्फर बैक्टीरिया ऐसे हैं जो कीमो ऑटोट्रॉप्स को परफॉर्म करते हैं, या फिर आर्की बैक्टीरिया है, ये भी कीमो ऑटोट्रॉप्स को परफॉर्म करते हैं। जबकि अगर बात करें वहीं हम लोग इसके अंदर फोटो ऑटोट्रॉप्स के अंदर, तो इसमें भी दो कैटेगरी है, यानी दो तरह के ऑर्गेनिज्म हैं। एक ऐसे ऑर्गेनिज्म जो यूकैरियोटिक फोटो ऑटोट्रॉप्स है और दूसरे ऐसे जो प्रोकैरियोटिक फोटो ऑटोट्रॉप्स है। यूकैरियोटिक यानी वैसे ऑर्गेनिज्म जो डेवलप्ड है और प्रोकैरियोटिक जो अंडर डेवलप्ड है, यानी पूरी तरह से डेवलप्ड नहीं है, या यूं कह सकते हैं कि इसके अंदर क्या है, ट्रू न्यूक्लियस पाया जाता है क्योंकि यूकैरियोटिक है, जबकि प्रोकैरियोटिक प्रिमिटिव टाइप के ऑर्गेनिज्म होते हैं। तो इन दो तरह के, अ, फोटो ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन को ये परफॉर्म करते हैं ऑर्गेनिज्म, जिसमें यूकैरियोटिक क्या करता है, कहता है कि वो एनर्जी कहाँ से लेते हैं, तो वो एनर्जी लेते हैं किसके द्वारा, क्लोरोफिल मॉलिक्यूल्स के माध्यम से, जो प्रेजेंट है कहाँ पे, उनके क्लोरोप्लास्ट के अंदर। यानी क्लोरोप्लास्ट के अंदर क्लोरोफिल मौजूद है और उसी के मॉलिक्यूल के थ्रू ये क्या करते हैं, एनर्जी को एब्जॉर्ब करते हैं। उसमें जैसे रेड एल्गी है या फिर लैंड प्लांट्स हैं, इन सब में क्या होता है, क्लोरोप्लास्ट होता है, उस क्लोरोप्लास्ट के अंदर क्लोरोफिल पाया जाता है और उसी के मॉलिक्यूल के माध्यम से वो एनर्जी को एब्जॉर्ब करते हैं और फिर अपने लिए भोजन को सिंथेसाइज करते हैं। तो ऐसे ऑर्गेनिज्म को यूकैरियोटिक फोटोऑटोट्रॉप्स की श्रेणी में रखा जाता है। वहीं अगर बात करें प्रोकैरियोटिक फोटोऑटोट्रॉप्स की, तो प्रोकैरियोटिक ऑलरेडी प्रिमिटिव टाइप के ऑर्गेनिज्म है, तो कहता है कि ये अब क्या यूज करते हैं, ये भी क्लोरोफिल यूज करते हैं या फिर बैक्टीरियोक्लोरोफिल यूज करते हैं, जो कहाँ मौजूद होता है, इनके साइटोप्लाज्म के अंदर, यानी इनके सेल का जो लिक्विड है उस लिक्विड के अंदर या तो क्लोरोफिल मौजूद होता है या फिर बैक्टीरियोक्लोरोफिल मौजूद होता है और उसी की सहायता से ये क्या करते हैं, एनर्जी को ऑब्टेन करते हैं। और उसमें कौन-कौन सा आता है, साइनोबैक्टीरिया है, आर्की बैक्टीरिया है, ये सब ऐसे ऑर्गेनिज्म हैं जो बहुत ही प्रिमिटिव टाइप के हैं और इनका सेल बहुत ज़्यादा डेवलप नहीं है, बहुत वेल ऑर्गेनाइज इनका स्ट्रक्चर नहीं है, इसलिए इनके साइटोप्लाज्म में ही क्या मौजूद है, या तो बैक्टीरियोक्लोरोफिल मौजूद है या क्लोरोफिल मौजूद है, और उसी का ये इस्तेमाल करता है फूड को सिंथेसाइज करने के लिए। लेकर आएंगे। अगर हमारा हमारा लेक्चर आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें और साथ ही साथ सब्सक्राइब बटन भी दबाना बिल्कुल भी ना भूलें।